शनिवार का दिन डबल हेडर और आईपीएल का कारवां आ पहुंचा है अर्धशतक, यानी पचासवां मुकाबला। सामने दिल्ली अपने घर में खेल रही है और चुनौती है बेंगलुरु की। हमारे सामने मौजूद हैं अमोल मजूमदार। स्वागत अमोल आपका।
शुक्रिया।
एक ऐसा मुकाबला जहां पर दिल्ली के लिए तो भाई हर एक मैच अब करो या मरो का, आप हारे हैं और शायद आपकी जो उम्मीदें हैं वो उस पर विराम लग जाएगा, लेकिन जिस अंदाज में दिल्ली ने पिछला मुकाबला जीता अमोल, अहमदाबाद में जाकर छोटा सा स्कोर उसे भी डिफेंड किया, ईशांत शर्मा की लाजवाब गेंदबाजी, थोड़ा सा हौसला बढ़ा होगा, अपने घर में खेल रहे हैं।
हम्म। ज़रूर, आत्मविश्वास, हौसला सारा कुछ बड़ा होगा उस मैच के अगर हिसाब से देखें तो, क्योंकि गुजरात टाइटंस को अहमदाबाद में जाकर हराना, और वो भी छोटी सी टोटल थी, उसको डिफेंड किया उन्होंने, और लाजवाब गेंदबाजी थी ईशांत शर्मा की, और 19वीं ओवर भी बहुत बेहतरीन डाली थी। तो मेरे हिसाब से जो कॉन्फिडेंस वो उस मैच से लेके जाएंगे वापस दिल्ली, शायद पता चलेगा हमें शनिवार को किस हिसाब से उतरती है, क्योंकि करो या मरो की स्थिति है दिल्ली के लिए। एक वक्त ऐसा था आईपीएल में, पिछले एक दो हफ्ते के पहले मैं बात कर रहा हूँ, वहाँ पर उनको सारे मैचेस जीतने ज़रूरी थे। चलिए अब वक्त हुआ है, आप अगर इस आईपीएल में रहना चाहते हो तो फिर आरसीबी को हराना पड़ेगा।
हम्म, मैथमेटिकल समीकरण तो उनके पक्ष में है, लेकिन रियलिस्टिक चीज़ों को देखा जाए तो थोड़ा सा मुश्किल दिखाई देता है। और वो शायद अमोल इसलिए भी कि आप अभी तक अपने प्लेइंग इलेवन को लेकर आश्वस्त नहीं हैं, आपको ये नहीं पता है कि मेरा बैटिंग ऑर्डर क्या होगा। आप लगातार बैटिंग ऑर्डर भी चेंज करते हैं, आप लगातार प्लेइंग इलेवन भी चेंज करते हैं। और एक बड़ा सवाल जो एक अबूझ पहेली बना हुआ है, शायद आप वो बता सकें कि अक्षर पटेल का रोल क्या है, उनको कहां पर भेजना है, कैसे भेजना है, कब भेजना है, समझ से परे।
आई मीन पहले पाँच छः मुकाबले अगर आप देखें तो अक्षर पटेल तो उनका सबसे बेहतरीन बल्लेबाज था, और आप उसको अगर छः सात आठ नंबर पर भेज रहे हो तो फिर बात बनेगी नहीं। उनके लिए बहुत कम वक्त मिलता था उनको और बड़ा लक्ष्य उनके सामने था। तो मेरे हिसाब से आईपीएल में फॉर्म होना बहुत ज़रूरी हो जाता है, और फॉर्म को परखना उससे भी और ज़रूरी होता है कि ये प्लेयर मेरे लिए काम करके देगा या ये प्लेयर मेरे लिए बहुत अहम प्लेयर है, फिर उसको वो हिसाब से उस उससे काम करवा लेना वो टीम मैनेजमेंट का काम है। तो मेरे हिसाब से पहले छः सात मैचेस जो दिल्ली कैपिटल्स खेले तो उसमें अक्षर पटेल का योगदान देखेंगे तो बड़ा था, पर उसका फ़ायदा दिल्ली कैपिटल्स को हुआ नहीं, क्योंकि उनके पास वो वक्त ही कम था।
और आप इतना जो चेंज कर रहे हैं, आप ये देखिए रायली रूसो को आपने शुरू में खिलाया, फिर बैठाया, उसके बाद फिर पिछले मुकाबले में लाया, इसी तरीके से पृथ्वी शॉ को पाँच छः मैच खिलाया, फिर आपने बैठाया, तो खैर खुद भी उन्होंने उस चीज़ के ऊपर में बढ़ावा दिया जैसे बल्लेबाजी की। एक खिलाड़ी को आप बैठाते हैं, रोवमैन पॉवेल टीम में शुरू में थे फिर अब नहीं है, तो एक खिलाड़ी को अंदर लाते हैं, बाहर करते हैं, फिर अंदर लाते हैं, इससे क्या उसका मनोबल नहीं गिरता है?
बिल्कुल गिरता है कि इसमें कोई संदेह नहीं है, पर मेरे हिसाब से अगर आप टॉप टीम्स देखें ना, top teams Chennai Super Kings देखें या गुजरात टाइटंस देखें, उनका बिल्कुल 11 सेट होता है आईपीएल शुरू होने के पहले। काम होता है आईपीएल शुरू होने के पहले। आईपीएल तो रिजल्ट है, आईपीएल जब टूर्नामेंट स्टार्ट होती है तो वो तो रिजल्ट है। आपको काम पहले करना है, आपको 11 पहले पता होनी चाहिए कि ये मेरे 11 है, ये मेरे मेरे धुरंधर है, 11 धुरंधर मेरे ये, ये है मेरे। तो ये मुझे ऐसा लगता है कि दिल्ली कैपिटल्स को ये पता ही नहीं था। पहले पाँच छः मैचेस में इतने चेंजेस हुए, सरफराज को कीपिंग कराई पहले दो मैचेस, फिर हम देखे ही नहीं है सरफराज को, अभिषेक पोरेल आया।
अभिषेक पोरेल आए फिर,
तो अभी ऐसा ऐसे मकाम पर है दिल्ली कैपिटल्स कि आपको हर मैच जीतना ही पड़ेगा।
और अब बेंगलोर की बात करें, यहाँ पर बेंगलोर में अगर आप देखें तो एक चीज़ बहुत अच्छी है उनके साथ कि ViratKohli ज़बरदस्त फॉर्म में है, FafDuPlesis लाजवाब फॉर्म में है, ये टॉप ऑर्डर। दिल्ली के गेंदबाज ईशांत शर्मा जिस अंदाज में उन्होंने पिछली बार गेंदबाजी की थी, क्या ये चुनौती बड़ी चुनौती होगी दिल्ली के सामने?
हाँ बिल्कुल बड़ी चुनौती है और मैं देखना चाहता हूँ रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर थोड़े से आगे बढ़े प्लेऑफ्स की ओर, क्योंकि मैंने यही शो में तीन चार हफ्ते पहले कहा था कि रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर मेरे डार्क हॉर्स है, वो प्लेऑफ्स तक पहुंच जाएंगे। देखिए ये ऐसी टीम है, थोड़ा सा गर्मा गर्मी हुई थी पिछले मैच में और वो पीछे रखकर अब ये दूसरी मैच है, उनके सामने एक अलग लक्ष्य है। दिल्ली कैपिटल्स के साथ जीतना बहुत ज़रूरी हो जाता है अगर उनको चैलेंज करना है। पहले दो तीन टीमें जो हैं उनको अगर चैलेंज करना है तो ये मैच जीतना, हर मैच यहाँ से जीतना बहुत ज़रूरी होता है। और उनमें थोड़ा सा एक प्लस पॉइंट है क्योंकि जॉस हेज़लवुड उनके खेमे में आ गए, ग्यारह में आ गए। जॉश हेज़लवुड अगर आप देखें तो पिछले साल भी रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने अच्छा किया था क्योंकि जॉस हेज़लवुड का उनकी कामगिरी बहुत बेहतरीन थी। तो बॉलिंग अटैक बहुत अच्छा लग रहा है।
बिल्कुल, बॉलिंग पर भी हम आ रहे हैं। उससे पहले एक छोटा सा सवाल आपसे कि एक तो अपने घर में ViratKohli खेल रहे हैं, आपने जिस पिछले मैच की गर्मा गर्मी की बात की, उसके बाद सीधे अपने घर में दिल्ली, और केदार जाधव एक ऐसा खिलाड़ी जो स्क्वाड का अब हिस्सा है, क्या दिल्ली के पिच पर जाधव को आप लाते हैं क्योंकि मैक्सवेल, कोहली और फाफ डुप्लेसी के बाद मिडिल ऑर्डर थोड़ा सा कमजोर है, तो क्या ये आप चेंजेस देख रहे हैं यहाँ पर?
हम्म हम्म केदार जाधव का आना मेरे हिसाब से बहुत बेहतरीन है आरसीबी के लिए। उसका कारण यही है कि एक मिडिल ऑर्डर प्लेयर उनका मिसिंग था। अगर आप देखें तो ये तीन प्लेयर्स ऐसे हैं, कोहली, फाफ और ग्लेन मैक्सवेल, इन तीनों पर पूरा दारोमदार था क्योंकि दिनेश कार्तिक इतने अच्छे फॉर्म में उनका फॉर्म है नहीं उनका।
तो केदार जाधव का आना इस टीम में एक बेहतरीन विकल्प है, क्योंकि प्रभु देसाई थोड़ा सा अनुभव में कमी है, रजत पटीदार नहीं है, वो बहुत बड़े हिस्सा था उनका पिछले साल भी। जब कोहली नहीं खेलते थे, फाफ नहीं खेलते थे, तो अब रजत पटीदार के ऊपर पूरा दारोमदार था। पर मेरे हिसाब से केदार जाधव का आना एक अच्छा विकल्प है उनके लिए।
क्या गेंदबाजी?
बॉलिंग बॉलिंग भी आएगी उनकी, bowling right arm off spin bowling भी आएगी उनकी।
हाँ। मैं वही पे आ रहा था क्योंकि सिराज को एक साथ तो मिल गया है हेजलवुड का, जो पिछले मुकाबले में हमने देखा भी थोड़े से स्ट्रांग हुए।
बिल्कुल।
अब सिराज खुद भी अकेला था, वो ज़िम्मेदारी उनके ऊपर में। हर्षल पटेल भी हैं, विशाख भी हैं, केदार जाधव आ जाते हैं, हसरंगा आ जाते हैं, तो ये दिल्ली की ये पिच थोड़ी सी गेंदबाजी के तौर पर बैंगलोर के लिए अच्छी हो जाएगी।
बिल्कुल सेट है। अगर आप केदार जाधव को मिडिल ऑर्डर में खिला दे, जॉस हेजलवुड को फास्ट बॉलिंग अगर आप थमा दे नई गेंद, तो बिल्कुल सेट हो जाती है ये टीम। ये दो चीज़ें कमी थी और दो दो चीज़ें दिल्ली माफ़ करिए रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने भर दी है।
तो फेवरेट रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर आपके तमाम बातचीत के हिसाब से?
हाँ जी हाँ, पर मैं कहूँगा दिल्ली कैपिटल्स को हल्के में मत लेना, क्योंकि जिस हिसाब से उन्होंने पिछला मुकाबला जीता है ना, ये कांटे की टक्कर होने वाली है।
हम्म हम्म। और दिल्ली वाले जाने भी जाते हैं कि दूसरे की पार्टी भी ख़राब कर सकते हैं, तो कहीं ना कहीं अब वहाँ पर भी बेंगलोर को डरना होगा।
हाँ।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अमोल हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम बातचीत करने के लिए। आप देख रहे थे ESPNcricinfo T twenty time out Hindi.